हेलो माई दियर इस्टुएंट्स बेलकम बैक टू गूगल कमिश्टी कार्वान इन इट्स कंपाउंड चेप्टर में आज हम लोग डिसकस करेंगे वर्साटाइल नेचर आफ कार्वन माई डियर स्टुएंट्स मैं आपको बता दू कि यह लेक्चर बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है आपके नौलेज के लिए आप लोगों ने क्या कभी सोचा कि इस धर्ती पे जितने कंपाउंड पाया जाते हैं उसमें 90% से ज़्यादा कंपाउंड ऐसे हैं जिसमें कार्वन पाया ही पाया जाता है इट मीन सम सीधे बोले तो यार अगर 100% कंपाउंड है तो 90% से मोर देन जो है वो आर्गेनिक कंपाउंड है और आर्गेनिक कंपाउंड का मतलब आप जानते हैं क्या होता है ऐसा एक कंपाउंड जिसमें कार्वन पाया जाता हो विच जिकाल्ड आर्गेनिक कंपाउंड त उन दोनों प्रॉपर्टी को आजम discussion करेंगे जिनको हम बोलते हैं unique feature of carbon या unique nature of carbon या इसी को हम बोल सकते हैं versatile nature of carbon तो उन दोनों feature को उन दोनों nature को उन दोनों property का discussion आजम करेंगे first property हमारी क्या है tetravalency carbon की tetravalency carbon tetravalent होता है आप सोचेंगे sir कैसे यही तोम लोग आज की वीडियो में देखेंगे तो वीडियो को last तक देखेंगे सारे concept क्लियर करेंगे और कैसे questions हमारे exam में आते हैं वो भी हम देखेंगे और बात करें अगर दूसरे property की तो दूसरी हमारी जो property है वो है क्या ketanation power और बहुती ज्यादा interesting है यह दोनो प्रॉपर्टी आप खली ध्यान से मेरी बातों को सुनिये का 100% किताब नहीं उठानी पड़ेगी आपको देखें students अगर हम आपसे बात करें tetrabalancy तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं carbon को लिखते हैं carbon ketomic cell में जो electron होते हैं इनको हम लोग क्या बोलते हैं valence electron इनको क्या बोलते हैं valence electron और हर element की tendency होती है कि उनके outermost cell में 8 electron हो जाए और वो inert gas जैसे helium, neon, argon, krypton, genon, redon इन में से किसी एक gas का जो nearest हो उसके उसका electronic configuration पाजाए तो यार carbon का nearest हो है वो neon है क्योंकि इसका item number 10 होता है अब सीधी सी बात है कि इनको यार octet complete करना है octet complete करने के लिए ये क्या कर सकते हैं मैंने बोला था या तो 2 electron हो या तो 8 हो तो अगर 2 electron चाहिए तो ये 4 निकालेंगे तब 2 बचेगा और अगर 8 चाहिए तो ये क्या करेंगे 4 का addition करेंगे तो सीधी सी बात है 4 का addition करना होगा इनको तो ये electron लेते नहीं है ना electron ये देते हैं आप लोगों ने पढ़ा होगा जो हम लोग ने cobalent band discuss किया ये electron की sharing करते हैं और एक-एक atom के साथ एक-एक electron की sharing करते हैं और ये 4 electron share करते हैं अपने ये जो outer muscle में 4 electron है इनी के sharing करते हैं So this is called tetravalency क्योंकि ये 4 electron band बनाने में participation देते हैं इसलिए इसको हम बोलते हैं carbon tetravalent है क्योंकि इसके outer muscle में 4 electron है और 4 sharing कर लेते हैं और देन इसका octet पूरा होता है hydrogen के पास एक electron होता है यहाँ पे भी hydrogen इसके पास एक electron यहाँ पे भी hydrogen इसके पास एक electron यहाँ पे भी hydrogen इसके पास एक electron अब carbon करता क्या है carbon कहेगा भी आप हमसे एक electron अपने एक-एक electron हमसे आप लोग ले लीजिए तो यह देखे एक electron hydrogen को दे दिया और बोला कि ऐसा है अपने भी आप एक एक electron हमको दे दीजिए तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो carbon का octet भी complete हो गया और hydrogen का doublet complete हो गया यानि कि दोनों satisfied हैं क्योंकि हर element परेशान stability के लिए तो यहाँ carbon ने कितने electron हो के sharing की carbon ने 4 electron हो के sharing की एक-एक hydrogen के साथ एक-एक electron के sharing हुई So this is called tetrabalancy अब आप सोचेंगे सर्ट-balancy word से हम क्या समझें तो my dear students आप लोग एक बहुत बड़ी गलती करते हैं आप लोग सोचते हैं आउटर मोस्ट सेल में जितने electron है या balance सेल में जितने electron है वही balance है बड़ ये definition नहीं सही है अपने octet को complete करने के लिए किसी element के द्वारा जितने electron लिये जाएं जितने electron दिये जाएं या जितने electron की sharing हो which is called balance तो carbon की case में ना electron लिये जा रहे हैं ना electron दिये जा रहे हैं बलकि electron share किये जा रहे हैं तो carbon tetrabalant atom हुआ अब exam में question आएगा tetrabalancy से आप क्या समझते हैं तो in the case आप carbon it has 6 electron electronic configuration लिखे तो in the outer most cell it consists 4 electron and due to 4 electron it shared all 4 electron in the formation of bond so it is a tetrabalant atom I hope आपको clear हुआ होगा और क्योंकि ये bond बनाने के लिए electronों को share करता है 4 electron share करता है इसलिए इसकी balance 4 होती है अब आप सोचेंगे क्या सर हर compound में carbon की balance 4 होती है तो हाँ idea response मैं आपको दिखाता हूँ कैसे देखें बात करें CO2 की तो CO2 के case में देखें यह हमारा carbon है यह double bond को double bond O carbon कितना band बनाया जारा count करिए 1,2,3,4 balance की नहीं 4 बात करें CH4 की CS4 को हम ऐसे दिखाते है carbon कितना band बनाया अब यहां पर hydrogen hydrogen add कर दो चार carbon की balance कि नहीं 4 क्या हुआ tetravalent तो अई हूप आपको clear हो गया माई दियर students की tetravalent से क्या मतलब है अब tetravalent है तो यह धेर सारे compound बनाता है हमारा जैसे methane, ethane, propane, butane यह सारे चीज़ हम लोग इसी chapter में पढ़ने वाले है अब बात करते हैं दूसरे nature की कोई चीज़ कार्ड केटे nation power तो यार इसका discussion करने के पहले board को हम खाली कर लेते हैं तो जल्दी से लीज़े screen side देर हम discuss करते हैं केटे nation power माई दियर students अगर हम बात करें केटे nation power की तो आप लोग यार दोस्ती किये होंगे कोई-कोई इनसान ऐसा होता है उसके बहुत सारे दोस्त होते हैं वो सभी से दोस्ती कर लेता है जहां बिचार आपके हमिले आपकी दोस्ती हो गई बहुत सारे दोस्त होंगे और कई सारे लोग ऐसे हैं जो गुमसुदा रहते होंगे अकेले रहते होंगे तो ठीक उसी प्रिकार से जो कारबन है न वो एक दूसरे से बहुत जल्दी जुड़ जाता है कारबन के पास टेंडेंसी है लोगों से जुड़ने की तो यह जो कारबन की टेंडेंसी है लोगों से जुड़ के लंबी चेन बनाने की लोगों से जुड़े या खुच से जुड़े यह जो जुड़निंग कैपिसिटी है न इसी को हम केटेनेशन कैपिसिटी बोलते हैं तो catenation क्या है यहाँ पे मैंने लिखा है माईडियर्शन the property of carbon element due to which atom can join with another atom and form a long chain is called catenation carbon की ऐसी tendency कि जिसकी tendency से वो किसी दूसरे atom से जुड़ता है या अपने ही जैसे similar atom से जुड़े और एक लंबी chain का formation करे which is called catenation सीधे-सीधे catenation का मतलब है जुड़ना किसी से जुड़ने की capacity carbon में बहुत जबरदस्थ होती है tetrabalenta होता ही है आप लोगों ने पढ़ा इसलिए इसकी catenation power बहुत ज़ादा होती है और due to its capacity of catenation it is farmed more than thousand compound यह बहुत हजारों compound बनाता है इसलिए इतने सारे number में organic compound आपको दिखते है तो I hope आपको इस question का जवाब मिल गया होगा कि धर्ती पे 100 compound है मान लीजिए तो 90 से प्लस अकेले carbon के ही क्यों है यही reason है इसकी catenation power जबरदस्थ है अब यह अपने catenation power के हिसाब से 3 type के compound बनाता है आप लोगों ने पढ़ा होगा एक होते हैं chain compound एक होते हैं branched compound एक होता है ring compound तीन ही type के compound होते है my dear students तो हम लोग तीनों का discuss करते हैं कि carbon कैसे catenation कर लेता है एक होता है chain एक होता है branched और एक होता है my dear students ring तो मैं सब का example आपको दे रहा हूँ उगर बात करूँ chain की तो carbon लंबी chain बनाता है ये देखो carbon कुछ से जुड़ता चला जाएगा carbon की balance कितनी होती है 4 तो ये आपका काम क्या है 4-4 band हर carbon के पास होने चाहिए तो ये देखो यहाँ देखिए इस carbon की बात मैं कर लो कितने band है 1,2,3,4 इस carbon की बात करूँ 1,2,3,4 कितने है 4 किसी भी carbon की बात कर लो 4 band है और इसी reason से या तो ये खुद के जैसे एक atom से जुड़ेगा या किसी और से अब यहाँ पे आप hydrogen जोड़ सकते हो यहाँ पे आप hydrogen जोड़ सकते हो इसी तना बात करूँ यह carbon हो गया यहाँ पे F जोड़ दिया यहाँ पे F जोड़ दिया यहाँ पे H जोड़ दिया C F 3 H हो गया बहुत सारे compound कुछ भी बना सकता है तो यह हो गया वहीं पर बात करें अगर my dear strength branched compound की जो की carbon बनाता है तो यह भी ketonation power की ही वज़े से देख लीजे branch कैसे बनेगा C C C C यहाँ पे chain और लंबी कर दिये यह देखे यहाँ पे hydrogen जोड़ दिये यहाँ पे hydrogen जोड़ दिये यहाँ पे hydrogen जोड़ दिये और यहाँ पे फिर से 2-2 balance है इसकी complete अब आपको क्या करना है hydrogen जोड़ दिजिए सब balance हो गया मामला hydrogen नहीं भी जोड़ रहे है तो carbon की case में यह सारे bond बने जाएंगे तो carbon किसी भी carbon को उठाई और देखे क्या 4 है तो 1,2,3,4 bond तो यह क्या हो गया tetravalency तो यह branch है क्यों क्योंकि यहां से इसमें एक branch निकल गई है जैसे पेड़ों में branch होती है यह सीधी है और यह इसकी branch है तो यह क्या हो गया branched compound अब बात करें ring की तो भईया आप लोग देखे होंगे बहुत ही जबरदस्त एक compound यह ऐसे है यह हमारा आप लोग देखे होंगे न ऐसे type के compound को तो यह हमारा क्या यह हमारा ring है अब ज़रा count करिए क्या band में मामला equal है तो अगर ring में कहीं double band नहीं है तो 4-4 band single लगेंगे 1-2-3-4 1-2-3-4 और यही को कभी-कभी हम ऐसे दिखाते हैं बेंजीन नाम सुनें आप लोग बेंजीन ऐसे बनाई रहती है और आप से बोलेंगे कि यह क्या है यह क्या है यह बेंजीन है यह क्या है बताएं क्या है यह यह है देखे कार्बन, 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 कार्बन कार्बन यहां पर ब्रांच बना रहा है और वही कार्बन यह पर रिंग बना रहा ते और कार्बन के पास केटनेशन पावर जबर्दस्थ है दोस्ती कर लेता है अमीरा फ्लिट aux आदमी से भी गरीब आद hen से यह जुड़ जाता है और इसी रीजन से बहुत सारे दोस्त हैं इसी रीजन से बहुत सारे compound हैं तो I hope आपको clear हुआ होगा my dear students कि versatile nature of carbon में सबसे पहले tetravalency then ketination power I hope clear हुआ होगा अगर सारी बाते मेरी आपको समझ में आ गई तो जल्दी से comment section में comment किरके हमको बताइए सर हमको सारी चीज़े clear हो गई वीडियो को like करिए channel पर नए है तो यार subscribe करिए और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक इसको share करिए आज की लिए बस इतना इस्ट्रेट्स thank you so much